नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग कहीं पर भी अपने कार्ड से पेमेंट करने के लिए जा रहे हो तो वहां पर आपसे पूछा जाता होगा कुछ इस तरीके से Valid thru या फिर वैलिड अप टू, ठीक है, इस तरीके से लिखा हुआ होगा वहाँ पे। तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर आपको क्या डालना है, ये आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि आप देखते हो इस तरीके से आपका डेबिट कार्ड होगा, जो मतलब atm कार्ड होता है वो कुछ इस तरीके से आपका होगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपका जो कार्ड नंबर लिखा होगा और उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे लिखा हुआ है Valid thru, ठीक है। तो यही चीज़ आपको यहाँ पर भी देखने के लिए मिल जाएगी, Valid thru, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आपको मंथ मिलता है, उसके बाद ईयर मिलता है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना मंथ सेलेक्ट करना और यहाँ पे ईयर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आपको सीवीवी नंबर देना है जो कि आपके कार्ड के पीछे आपको मिल जाते हैं, ठीक है। वो आपको सीवीवी नंबर यहाँ पे डालना है और यहाँ पे कार्ड नंबर आपको ये वाले कार्ड नंबर यहाँ पे डाल देना है ऊपर में। तो दोस्तों ये जो Valid thru होता है इसका मतलब ये है कि आपका जो कार्ड है वो कब एक्सपायर होगा, कब तक आपका जो कार्ड है वो वैलिड है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा था प्लीज़ comment करके ज़रूर बता दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको अभी भी समझने में कहीं पर भी कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आप comment करके पूछ सकते हो। और दोस्तों आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको इस वीडियो से हेल्प मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिला हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।